वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस पूरा वीडियो को आपको इंड तक देखना है जैसा आपको पता होगा कि SSE CGL 2022 का notification जारी हो चुका है और हर एक section को इस बार के examination pattern में फुल इज़त दिया गया है किसी भी एक section को आप ignore नहीं कर सकते चाहे वो general awareness हो, English, Maths या फिर regionally हो हर एक section को जो नया pattern है उसमें समान इज़त दिया गया है हर एक section पर अच्छे से काम करना होगा तभी हम जा करके अपना merit बना पाएंगे स्वागत है दोस्तों आपका आपके एपनी YouTube channel पर इच्छा होल्ट 247 में तो चलिए आज हम बात करेंगे general awareness के बारे में इसकी syllabus क्या रहने वाली है क्या क्या हमें पढ़ना होगा कैसे हम तयार करेंगे इसे जो समय हमारे पास बचा है और किस book को scan करना है इस book को कैसे हम scan करेंगे और जो tier 1 और tier 2 में 25-25 प्रस्न पूछे जाएंगे general awareness के उसमें हम अपना maximum marks कैसे achieve करें दोस्तों बात करते हैं इसके लिए हम क्या करेंगे 75 दिनों का यहाँ पर weekly revision plan चलाएंगे जिसमें आपको Monday को topic दिया जाएगा और पूरा सप्दा यानि कि Monday से लेकर Saturday तक पूरा सप्दा आपको उन topics को दिये गए book बताएगे books में जाकर के जो topic बताया जाएगा उससे आपको क्या करना है line by line scan कर जाना है अगर आप उससे समझ में नहीं आएगा तो यहाँ से video भी provide करा जाएगा और Sunday को आपको केवल revision करना है देखेगा time रहते 75 दिनों के अंदर 2-3 बार हम पूरे general awareness को revise कर लेंगे बस हमारे साथ बिलकुल अंत तक आपको जुड़े रहना है और यकीन मानगे इसके बाद आपको general awareness का कोई भी प्रस्न नहीं सताएगा हमारे साथ एक भी बच्चा अगर अच्छे से जुड़ेगा तो याद रखेगा वो last last तक जरूर कहेगा कि हमसे एक भी प्रस्न नहीं जूटा है दोस्तों ये बात तो आपको ये कड़वी सचाई बोल ये जिंदगी की कि जो नौजवानों की जिंदगी है बिना नौकरी के उन्हें ना समाजिजद देता है ना उनका परिवारिजद देता है तो इस बार SSE ने एक चांस दिया है 20,000 प्लस वेकंसी बहुत बड़ी वेकंसी है हमें काम करना है जी तोड काम करना है और कैसे इस समय को जिटिलाइज करें और हर एक सेक्षन पर काम करके क्योंकि आपको टार्गेट जो दिया जाएगा हर एक सेक्षन को दिया जाएगा ल जेनरल नॉलेज, दुसरा साइंस यानि के विज्ञान और स्टाटिक जीके और करेंट अफेर्स ये चार सेक्षन से सवाल पूछे जाते हैं टीर वन में 25 परस्ण रहेगा और टीर टू में 25 परस्ण रहेगा टीर टू के बेसिस पर आपके मेरिक बनाया जाएगे जीके की अगर बात करें तो इसमें हिस्ट्री है, पॉलिटी है, जग्रफी है और एकॉनोमिक्स है, हिस्ट्री, पॉलिटी, जग्रफी और एकॉनोमिक्स चुकि 25 परस्ण पूछना है और पूरा इसमें जेनरल साइंस भी है, स्टाटिक जीके भी है, करेंट अफेर्स भी है, तो हि पूछा जाएगा तो हिस्ट्री से तीन से चार प्रस्ण देखने को मिलेगे जिसमें कि आपको इंडियन और वर्ल्ड हिस्ट्री का भी थोड़ा-थोड़ा यहां पर देख लेना होगा तो इसके लिए हम आपको भुक भी बताएंगे कि किस भुक से आपको कवर करना है और उ उस बुक से आपको टेस्ट भी दिया जाएगा आपको लगाना भी यह टेस्ट ठीक है तो यह हुष्ट्री के तीन से चार प्रस्ण होंगे पॉलिटी के दो से तीन प्रस्ण इंडियन पॉलिटी जिसमें की पॉलिटी, कंस्टिटिउशन, आर्टिकिल्स यह सब है तो यह स तो आपका static part होता है, जिसे की पढ़ना ही पढ़ना है, और साथ ही जो budget है, union budget, या फिर जो economic survey है, economics related जो schemes वगेरा है, government का कुछ schemes है, financial scheme, तो उसको लेकर के current affairs से भी present economics बन जाते हैं, तो economics का लगभग 10 से 12 क्लास में पूरा economics, जो SSCCL के लिए जो हमें पढ़ना है, वो आपको य miscellaneous में जैसे inventions वगेरा आ जाते हैं, discovery आ जाता है, chemistry में, physics में, biology से, तो ये सब कुछ miscellaneous topic होगा, ये पूरे science से आपको 6 से 7 प्रस्ण इसमें देखने को भी देगा, science का जो class है, देखे, science का class में हम biology, physics, chemistry, तीनों का class आपको 23 सेप्टेंबर से एक एक करके मिलना सुर्ण हो जाएगा, biology में जो भी important topics होगा, वो सारे के सारे topics आपको यहाँ पर करा दिये जाएगे, और वो भी एक अच्छे level के साथ, ताकि आपसे PCS level तक के प्रस्ण नहीं चुटेंगे, इस तरह का content यहाँ पर डाला जाएगा, ठीक है, तो ये आप देख लिजेगा वहाँ से, biology 23 September biology, physics, chemistry, आपको सही समय पर complete करके syllabus दे दिया जाएगा, आपको परेशान नहीं होना है, हो सकता है किसी दिन class miss भी हो जाएगा, ठीक है, बहुत सारी काम होते हैं, तो अगर class miss हो जाएगा, तो दूसरे दिन आपको थोड़ा लंबा class मिल जाएगा, 2-4-5 unit और add कर देंगे class में लेकिन समय पर आपका पूरा का पूरा syllabus cover हो जाएगा, science और general awareness का, आगे देखे, static part में क्या करना है, जैसे books और authors होता है, art culture, sports, national and international organization, honors, awards है, कुछ miscellaneous topics हैं, तो इसके लिए कुछ करना नहीं है, जो अभी book बताय जाएगा, आपको उससे cover करना है, पूरा का पूरा, और हम उस book को आपको यहाँ पर cover भी करा देंगे, जिससे की आपको कोई परसानी नहीं होगा, 5 से 6 परसने, इसमें पूछे चाहेंगे, static gk के, आगे देखे, अगर book की बात करे, science, general knowledge, इसमें history, policy, geography, economics, और आपका static gk है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते, या तो crown की एक subjectivity वाली book आती है, आपने देखा भी होगा, crown की एक subjectivity वाली book, या फिर lucent की subjectivity वाली book, इन दोनों में से कोई आपको ले ले लेना है, अगर आपको आपके पास दोनों हैं, चलेगा, ठीक है, दोनों हैं, चलेगा, आपको जो topic दिया जाएगा, जो weekly topic 23 तारीक से 23 सेप्टेमबर से ज जब आपको समझाया जाएगा, line by line जब समझाया जाएगा, तो वहां से आपको बहुत आसानी होगी इसे समझने में, तो आप comment करेंगे ज्यादा से ज्यादा उसके according, आपको crown या फिर lucent को एक एक chapter, chapter wise यहाँ पर crown या lucent का photo खीच करके इसको यहां से अच्छे से समझा दि जाएगा, जिसे की आपको आसानी होगी पढ़ने में, चाहे किसी भी topic से हो, तो lucent या फिर crown अगर आपके पास book है, तो बहुत अच्छा नहीं है, तो आप ले लेंगे, कोई एक book है, चलेगा, दोनों book है, तो भी चलेगा, मिला करके भी आप पढ़ सकते हैं, बात करें, subjective जब हम book बना लेंगे, जैसे कि इस objective में जो भी topic दिया जाएगा, उसको जैसे ही हम cover कर लेंगे, अच्छे से पढ़ लेंगे, पूरे अच्छे से दो बार, तीन बार scan कर लेंगे, तो उसके बाद हमें अपने आपको evaluate करना है, मुल्यांकन करना है, उसके लिए objective लगाएंग उसी दिन या फिर उसी week में आपको उससे related MCQ भी कर लेने है, उसके बाद अगर आपके पास ये SSC की घटना चक्र, SSC का जो घटना चक्राता है previous question का, समान अध्यान का, जो की 2022 वाला latest edition है, इससे पहले SSC के जितने भी exams हैं, जिसमें की CPO है, CHSL है, आपका GD है, MTS है, तो ज सारे के सारे exams के प्रस्न इसमें आपको देखने को मिलेंगे, बहुत अच्छी book है, इसको केवल आपको क्या करना है, ले लेना है, जो भी topic आपको दिया जाएगा, उस topic से लग जाकर के, केवल आप घटना चक्रस के भी से भी सवाल लगा लेंगे, तो आपका काम हो जाएग इतना कर लेना हमारे लिए बहुत sufficient होगा, चाहे tier 1 की बात करे या फिर tier 2 की, आगे देखे current affairs में क्या करना है, देखे current affairs के कुछ topics हैं, जो important है, जैसे books author से, जेखे हम last six, एक year का, last एक साल का, देखे, दिसमबर में exam प्रस्तावी थे, तो लगबग आप मान के चलिए, दिसम दिसमबर 2022 तक का पूरा current affairs हमें cover करना है, क्या करना है, जनवरी 2022 से दिसमबर 2022 तक का पूरा current affairs करना है, जिसमें कि आप ये topic wise भी कहीं पर YouTube पर सर्च करेंगे, या फिर कोई बहुत सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे, जो भी आपको अच्छा लगेगा, उसे topic wise भी book order एक साल का, awards honors एक साल का, days in themes एक साल का, appointment chief minister, governance जो भी है, rankings इंडिया का, या फिर जो index है, किस index में ranking क्या मिला है, ये आप देख सकते हैं, sports में क्या जैसे कि IPL का है, FIFA है, तो जो भी sports से related, या trophies से related, क्या current affairs से उसको देख सकते हैं, एक साल का military exercise जो भी कहा हुआ हुआ है, क important लोगों का जो अभिच्वरी, यानि कि निधन हुआ है, और कुछ लोग news में रहें, उसको देख सकते हैं, international news क्या-क्या cover में रहा है, तो इसको आप देख सकते हैं, topic wise भी सर्च करके, या फिर, या फिर इसे तो आप करेंगे ही, साथ ही साथ, ये जो important एक साल का current affairs पूरा जो आएगा, ठीक है, जो पूरा December मन्त में या November मन्त में आएगा, ठीक है, तो SPD को आपको ले लेना है, उसके एक-एक Line को यहाँ पर पढ़ा दिया जाएगा, किवल आपको परिषान नहीं होना है, एक-एक Line को अच्छे से पढ़ा दिया जाएगा, जिससे कि आपको सुन कर के पूरा का पूरा याद हो जाएगा देखे अगर आप डिटेल में करेंट अफेर्स करना चाहते हैं तो घटना चक्र का वारसे कांक आएगा तो उसे करवा दिया जाएगा वादबा की परिच्छा मंथन का एक लक्ष शिरी जाता है उसको भी आप कवर कर सकते हैं तो इतना आपको करना है लेकिन आप ये भी जा सकते हैं टॉपिक वाइज भी कर सकते हैं यूटीब पर विडियो बहुत सारे मिल जाएंगे वहां से देख सकते हैं नहीं तो यहाँ पर भी आपको पूरा एक साल का करेंट अफेर्स कंप्लीट करवा दिया जाएगा जनवरी 2022 से दिस टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना है जल्दी से जल्दी आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना है टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा आपको टार्गेट दिया जाएगा उस टार्गेट के एकौर्डिंग आपको ब साइन्स के क्लाजिस प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा दिये जाएंगे, आप अगर साइन्स नहीं भी कंप्लीट करते हैं किसी भी बुक से, तो यहाँ से आप देखेंगे पूरा लिशेंट, NCRT 9th और 10th का जो कॉम्बिनेशन है, अच्छे बुक्स के कॉम्पाइलेशन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, और उसके बाद आपको लिशेंट का अबजेक्टिव और SST का घटना चक्र वाला अबजेक्टिव, इन दोनों को अगर आप लगा लेते हैं, या फिर इन दोनों में से कोई है, हम प्रोवाइड, हम ज्यादा से आपको क करेंगे कि आपको SST घटना चक्र, अगर SST की CGL को टार्गेट कर रहे हैं, तो SST घटना चक्र जो 2022 वाला है, उसे आप लेकर उसके साथ आगे बढ़ सकते हैं, टॉपिक दिया जाएगा, टॉपिक कम्प्लीट करेंगे, और उसके एकॉर्डिंग आपको जा करके उसी के अ कि Maximum प्रस्ण हमसे ही बनेंगे, तो आप अभी के लिए इतना ही, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो आप लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक चैनल को सेर कीजिए, चैनल पर नहें हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वैल आइकन को जरूर दोस्तों, अगर आप सेर करते हैं, आपके लाइक, आपको जूप जैसा भी, आपको चाहिए, आप कमेंट कर सकते हैं, तो हमें एक मोटिवेशन मिलेगी और उससे हमें काम करने को एनरजी मिलेगा, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत!